नमस्कार, मैं कशिश सिंह बघेल आप सभी का MP News के इस खास प्रोग्राम News Room में स्वागत करती हूं, जहां हम बात करते हैं मध्य प्रदेश की तमाम बड़ी अपडेट्स को लेकर। आइए शुरुआत करते हैं आज की सबसे बड़ी अपडेट से, जहां इंदौर के कलेक्टर आशीष सिंह आज दौरे पर निकले हैं और ये दौरा इस वजह से है कि यातायात को नंबर वन बनाना है। इसको लेकर क्या कुछ अपडेट है धर्मेंद्र जी?
देखिए, पिछले कुछ समय से लगातार इंदौर में ट्रैफिक, इंदौर इंदौर को ट्रैफिक नंबर बनाने के लिए एक कवायद चल रही है, क्योंकि इंदौर स्वच्छता में तो नंबर वन है, लेकिन ट्रैफिक में अभी भी काफ़ी हालात सुधारने की ज़रूरत है। उसी को लेकर इंदौर में पिछले कुछ दिनों से लगातार मंथन किया जा रहा है। पच्चीस चौराहे चिन्ह की चिन्हित किए से चिन्हित इसलिए किए वो चौराहे क्योंकि कई चौराहे ऐसे जहाँ पर अस्त व्यस्त यातायात है, उसके साथ साथ कई ऐसे चौराहे हैं जो ब्लैक स्पॉट के नाम से जाने जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर अधिकतर दुर्घटनाएँ होती है। उन चौराहों को भी चिन्हित किया था। पिछली इसके पहले जब दौरा किया था तकरीबन पंद्रह चौराहों का निरीक्षण किया था, जिसमें कई चेंजेस जिला कलेक्टर ने करने को बोले थे। आशीष सिंह लगातार इसको लेकर लगे हुए हैं, इंदौर ज़िले के मुखिया हैं, कलेक्टर हैं, तो वो लगातार इस चीज़ को लेकर लगे हैं, दौरे को लेकर लगातार यही कोशिश कर रहे हैं कि जो इंदौर में ट्रैफिक है उसका मैनेजमेंट पूरा जमा कर उसको सुधारा जाए, क्योंकि अमूमन देखा जाता है इंदौर में सुबह दस बजे से लेके बारह बजे तक का जो ट्रैफिक होता है वो काफ़ी ऐसा ट्रैफिक होता है जिसमें ट्रैफिक का दबाव चौराहों पे ज़्यादा होता है। तो उन्होंने आज भी जब सुबह सुबह से आज वो मैदान में नजर आए, अमूमन सभी बड़े चौराहों पे उन्होंने निरीक्षण किया है। अधिकतर ऐसे चौराहे थे जहां पर सबसे ज़्यादा ट्रैफिक का दबाव होता है। हम बात करें बीआरटीएस की, तो बीआरटीएस से उन्होंने शुरू किया था, गीता भवन चौराहे से शुरू किया, मधुमिलन चौराहा होते हुए फिर वो छावनी, छावनी के बाद जो आने वाले जो अगले चौराहे हैं वहाँ पर उन्होंने निरीक्षण किया। काफ़ी यहाँ पर एक अच्छा दौरा सिद्ध होता नजर आ रहा था, क्योंकि इंदौर में जिस प्रकार का ट्रैफिक है उसको सुधारने के लिए कलेक्टर कोशिश कोशिश जरूर कर रहे हैं। बारह जो है चौराहों पर आज उन्होंने निरीक्षण किया, उसी के साथ साथ उन्होंने कई दिशा निर्देश भी दिए हैं। कई ऐसे चौराहे हैं जहाँ पर लेफ्ट टर्न काफ़ी सकड़े हैं, उनको चौड़ा करने के निर्देश दिए हैं। कई चौराहे हैं जहाँ पर उसके आसपास जो है ट्रैफिक में जो बाधाएं हैं उनको दूर करने के निर्देश दिए हैं। तो यही माना जा रहा है कि यह जो निरीक्षण है आगे भी जारी रहेगा और उसमें जो उन्होंने जो रिपोर्ट तैयार की है उस रिपोर्ट के आधार पर आगामी आने वाले दिनों में क्या कुछ निकल के आएगा, किस प्रकार से जनप्रतिनिधियों के साथ में लेकर वो चौराहों पर जाकर लोगों को समझाइश देंगे, लोगों को अवेयर करेंगे और उसी को लेकर ट्रैफिक में नंबर बनवाने के लिए इंदौर जिला प्रशासन, नगर निगम और उसी के साथ साथ ट्रैफिक विभाग भी पूरी मुस्तैदी से लगा हुआ है।
यानी इंदौर में यातायात में सुधार लाने के लिए लगातार collector Ashish Singh active mode में नजर आ रहे हैं। बढ़ते हैं अगली अपडेट की ओर, जहां दिल्ली राउस कोचिंग में के बेसमेंट में पानी भर जाने की वजह से तीन छात्राओं की मौत हो गई है। इसको लेकर क्या कुछ अपडेट है, आइए जानते हैं पायल से। क्या कुछ अपडेट है पायल? मैंने सुना है कि मध्य प्रदेश में भी सीएम डॉक्टर मोहन यादव भी इसके लिए कुछ सख्त निर्देश जारी कर रहे हैं।
जी, दिल्ली की राउस राउस कोचिंग के बेसमेंट में पानी भर जाने से तीन स्टूडेंट्स की मौत हो गई थी, जिसके बाद में दिल्ली नगर निगम का आ, आ, लगातार एक्शन जारी है ऐसे अवैध संस्थानों पर और ऐसे कई कोचिंग सेंटर्स के बेसमेंट को भी सील कर दिया गया। इस दुखद घटना के बाद में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने मध्य प्रदेश में यह आदेश जारी कर दिया है कि मध्य प्रदेश में के तमाम शहरों में ऐसे ऐसे कोचिंग सेंटर्स जो कि बेसमेंट में संचालित हो रहे हैं, इन पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन इस आदेश के जारी होने के बाद भी मध्य प्रदेश के कई शहर जैसे भोपाल, इंदौर, gwalior, जबलपुर के कई नामी कोचिंग सेंटर्स में अभी भी बेसमेंट में संचालित हो रहे हैं। हाल ही में gwalior से एक बड़ी खबर सामने आई है, जहां gwalior की एमएलबी कॉलोनी में सैकड़ों सैकड़ों कोचिंग सेंटर्स अभी भी बेसमेंट में संचालित हो रहे हैं और बेसमेंट के बाहर तो ताले लगे हैं, लेकिन अंदर कोचिंग क्लासेस चल रही है। तो इसे लेकर प्रशासन सख्ती से कार्रवाई कर रहा है ताकि कोई और दुर्घटना ना हो।
अब बढ़ते हैं अगली अपडेट की ओर, जहां हम जानेंगे मध्य प्रदेश में मौसम का क्या हाल है। शुभम, क्या कुछ है मौसम को लेकर अपडेट?
जी, मध्य प्रदेश में लगातार भारी बारिश का दौर जारी है और इसी को चल इसी के चलते मौसम विभाग ने कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट भी जारी किया है। वहीं अगर बात की जाए भारी बारिश से जो जनजी निपटने के लिए कई तैयार कई तरह की तैयारियां भी शुरू कर दी गई है। बाढ़ की स्थिति बन बनने से पहले ही मुख्यमंत्री ने अधिकारियों के साथ बैठकें की हैं, जिसमें निर्देशित किया गया है उन्हें कि किसी भी प्रकार की इस तरीके की स्थिति से किस प्रकार आगे निपटा जाएगा। वहीं अगर जबलपुर के बरगी डैम की अगर बात करें तो भारी बारिश के चलते उसके सात गेट खोले गए हैं। वहीं भोपाल के कोलार डैम के भी गेट खोले गए हैं। वहीं बैतूल स्थित और बैतूल स्थित डैम और डिंडोरी स्थित जो डैम है उसके भी गेट खोले गए हैं। भारी बारिश का दौर लगातार जारी है। कई जिलों के लिए मौसम विभाग ने अलर्ट भी जारी किया है, जिसमें राजधानी भोपाल सहित नर्मदापुरम, रायसेन, छिंदवाड़ा, रीवा, सतना आदि कई जिलों के लिए मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। जी।
अब बढ़ते हैं अगली अपडेट की ओर, जहां सिंगरौली से एक बड़ी खबर सामने आई है, जहां दो अधिकारियों को निलंबित कर दिया गया है। इसको लेकर क्या कुछ अपडेट है देव सर?
देखिए कशिश, देखा जाए तो ये बहुत ही बड़ा मामला है। आए दिनों मध्य प्रदेश में अलग-अलग शहरों से हमको ये खबरें सुनने को मिलती हैं कि बच्चा खेलते-खेलते गया और बोरवेल में गिर गया। उसके बाद ऐसी ही एक घटना सोमवार को हुई थी सिंगरौली ज़िले में। सिंगरौली में सिंगरौली से लगभग कुछ दूरी पर, जिला मुख्यालय से कुछ दूरी पर एक गांव है, जहां पे गांव में एक तीन साल की बच्ची खेल रही थी और खेलते-खेलते जाकर वो बोरवेल में गिर गई। बोरवेल हालांकि ढाई सौ फीट गहरा था, लेकिन बच्ची जो है पच्चीस फीट पे फंसी हुई थी। उसके बाद तमाम तरह के निकालने के प्रयास किए जाने लगे। अफसरों ने तकरीबन पाँच साढ़े पाँच घंटे की मशक्क़त के बाद मासूम को बाहर निकाला, डॉक्टर के पास लेके गए, लेकिन डॉक्टर ने उसे जो है डेड घोषित कर दिया। ये मतलब ये कि बच्ची मर चुकी थी। इसके बाद सीएम तुरंत हरकत में आए और उन्होंने सोशल मीडिया पर तुरंत दो अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया। एक तरह से देखा जाए तो सीएम का जो ये एक्शन है वो कहीं ना कहीं एकदम सख्त संदेश है अफसरों के लिए कि कहीं भी हो काम में लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हालांकि अब इसमें कई लोग कहेंगे कि अफसरों की क्या गलती, तो अफसरों की गलती ये है कि इस तरह के बोरवेल जितने भी हैं, जहां भी हैं, सरकार ने, प्रशासन ने उसे चिन्हित कर उसे बंद करने के निर्देश दिए थे काफ़ी समय पहले से, क्योंकि आए दिन पिछले दिनों रीवा में एक घटना हुई थी और आए दिन कहीं ना कहीं हमको ये घटनाएं सुनने को मिल जाती हैं कि बच्चा खेलते खेलते गया और बोरवेल में गिर गया, कोई पच्चीस फीट पे फंसा, कोई पचास फीट पे फंसा। इस तरह की घटनाएं जब सामने आती हैं तो बच्चों को निकालने के लिए तमाम तरह के संसाधन जुटाने पड़ते हैं, संसाधन लगते हैं। कहीं रीवा में जैसे जो घटना हुई थी, तकरीबन चौबीस घंटे तक रेस्क्यू ऑपरेशन चला था। यहाँ भी पाँच साढ़े पाँच घंटे बाद पच्चीस फीट, चूँकि ज़्यादा गहराई नहीं थी तो बच्ची को निकाल लिया गया, हालांकि बच्ची नहीं रही, ये दुखद बात है। तो इस तरह से कहीं ना कहीं अफसरों की भी जिम्मेदारी बनती है कि जब प्रशासन ने निर्देश दिए हैं तो गांव में जाएं या देखें, जगह जगह जाकर पता लगाएं। और देखें तो एक तरह से कहीं ना कहीं जनता की भी जिम्मेदारी बनती है कि इस तरह से बोरिंग खुले न छोड़ें, क्योंकि अगर कोई बच्चा बोरिंग में गिरता है तो वो आपका ही बच्चा है, आपके आस पड़ोस का ही बच्चा है। और इस तरह के हादसे होते हैं तो तमाम तरह के संसाधन लगते हैं, खर्च होते हैं, सारी चीज़ें होती हैं।
जिसके बाद में उनको निकालना नहीं निकालना वो तो बाद की बात है, लेकिन प्रयास तमाम तरह के किए जाते हैं। हालांकि मुख्य मुद्दा ये है कि सीएम मोहन यादव ने एक संदेश दिया है अफसरों को कि लापरवाही बर्दाश्त नहीं होगी और ये कहीं ना कहीं एक सख्त कदम है मुख्यमंत्री का, जो कि काफ़ी सराहनीय है। इससे अफसरों में भी काम को लेकर थोड़ी जो है सीरियसनेस आएगी। जी।
ये इस गंभीर विषय पर एक सख्त कार्रवाई की गई है। ये थी तमाम बड़ी अपडेट्स। और भी अपडेट्स के लिए जुड़े रहें MP News के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।